ब्रूसली जी की एक कहावत है, एक एक्टर को हमेशा पानी की तरह होना चाहिए, उसे किसी भी खांसे में डालो या किसी भी आ, किसी भी बर्तन में डालो वह वैसा रंग ले लेता है। इस वक्त मेरे साथ इतनी ब्यूटीफुल और टैलेंटेड एक्ट्रेस है जिनको किसी भी शेप और रंग में डालो, चाहे वो अम्बा हो, चाहे वो नीरजा की माँ हो, चाहे वो बिग बॉस की रियलिटी में दिखाएं वो अपना रंग, या फिर उनका Jyoti, the most beautiful and talented प्यारी सी स्नेहा वाघ। कैसी हैं आप?
Thank you सो मच. बाप रे, मेरी इतनी तारीफ आज तक किसी ने नहीं की। Thank you very मेरे मेरे मुंह पे किसी ने नहीं की।
बिग फैन।
I am so glad, I am so glad कि मैं लाइफ में कुछ ऐसा कर रही हूँ जो लोग इतना पसंद कर रहे हैं। Thank you so much, thank you so much.
हमने देखा है आपने हमेशा एक चैलेंजिंग कैरेक्टर को अपनाया है, पकड़ा है, और एक इंडिविजुअल जो एक सोलो कहीं ना कहीं हमारे फेमिनिस्ट को अप्रोच करता है, ये भी कहीं ना कहीं एक ऐसा ही कैरेक्टर है। इंडीड ये बहुत ज़्यादा टफ नज़र आ रहा है, इसके लिए प्रिपरेशन क्या थी आपकी?
प्रिपरेशन तो बहुत सारी थी क्योंकि अ, प्रतिमा अ, के जो इमोशंस है, आप मतलब मैं कहना चाहूँगी कि मैं मैं खुद इतनी इमोशनल हो जाती थी वो सारी कहानियाँ सुन के। अ, उसको पोर्ट्रे करना was not easy because this character हम हमारे रेगुलर लाइफ में नहीं देखते।
Very true.
हमने आ, मैं कभी ऐसे एरिया नहीं गई या ऐसे किसी इंसान से नहीं मिली जो प्रतिमा जैसी हो, तो मेरे लिए वो बहुत डिफिकल्ट था। But the thing is that the emotional side of Pratima is so painful कि मुझे ऐसा लगता था कि कहीं ना कहीं अग-, मैं, मैं बोल रही हूँ ना सच में, अगर मैं, मेरी कोई ऐसी दोस्त होती जो प्रतिमा जैसी है तो मैं उसको रोज़ मिलती, रोज़ उसको एक हग करती और रोज़ उसको बोलती, रोज़ उसको मोटिवेट करती कि do fight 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 fight, we are all with you, kind of a thing, you know, it's that kind of a thing. Challenging मेरे लिए था प्रिपेयर होना as Pratima was the only emotional side of Pratima.
Okay okay. इसमें एक्ट्रेस भी बहुत तगड़े हैं, मतलब कह कह सकते हैं आजकल की बोलचाल भाषा में बाप एक्ट्रेस हैं। एक आप हैं, एक आपके ऑपोजिट में काम्या पंजाबी हैं, मतलब उनके साथ के जो सीन्स हैं वो लिटरली गूज़बम्प्स पैदा करें।
हाँ।
स्पेशली जब फर्स्ट प्रोमो आया था मैंने देखा था आप एक बच्ची का हाथ खींच रही हैं, वो अपनी तरफ खींच रही हैं, and that was so like रोंगटे खड़े करने वाला था। कैसा एक्सपीरियंस था स्पेशली काम्या मैम के सामने काम करना?
आ, अच्छा था।
मतलब कैसे है उनका नेचर, लाइक कैसा मतलब सेट पे बिहेवियर है?
आ, तो मतलब I mean, uh, सब, सब, सब एक्टर्स अच्छे हैं, सबके साथ मेरा एक अच्छा बॉन्डिंग है। And for me more important is work, काम बहुत इम्पोर्टेंट है और काम के वक्त मेरा फोकस सिर्फ काम पे रहता है, बाकी मुझे राइट लेफ्ट कुछ नहीं दिखता। अगर मुझे रोना है वहाँ पे तो मैं ऐसे रोती हूँ जैसे I mean एक हम सीन कर रहे थे जहाँ पे हमारे पूरे यूनिट की आंखों में आंसू आ गए थे, जहाँ मुझे लड़ाई करनी है मैं ऐसे लड़ती हूँ कि सारे डर जाए। सो, मेरे लिए मेरा काम बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी एक्टर्स के साथ रैप हो तो if you are good everybody is good.
Okay okay इसमें हमने देखा आप Neerja को सपने दे रही हैं कि तुझे उड़ना है। उड़ना है मींस लाइक क्या एयर होस्टेस में जाना है, लाइक कि यहाँ से आज़ाद होके भागना है?
Very bad joke, very bad joke, बहुत खराब जोक मार रहे हैं ये।
नहीं, मुझे बस जानना है एक्चुअली वो।
Neerja को क्योंकि अ, खुद प्रतिमा अपनी ज़िंदगी में इतनी दबी हुई थी, इतने प्रेशर में थी, इतना स्ट्रगलफुल लाइफ देखा है उसने, तो वो नहीं चाहती कि उसकी बेटी भी वही देखे।
ओके ओके
इसके लिए उसका एक सपना है कि Neerja को यहाँ से बाहर निकालना है।
जी।
इसके लिए वो उसको बोलती है कि यहाँ से उसको बाहर निकलना है, उड़ना है मतलब फ्लाइट में
ओके उड़ना है का means not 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 flight, like air hostess और समथिंग कुछ।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। It is just that she has to get out of this world. No, she, she is not going to be a part of this world.
Okay okay how you manage things अगर बात करें, स्पेशली सेवन डेज है, हेक्टिक स्केड्यूल है, घर में अपना अलग चीज़ें चलती हैं, तो आप मैनेज कैसे करती हैं ये सारी चीज़ें? Because अक्सर प्रोफेशनल वुमेंस के पर न सिर्फ घर की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है बल्कि यहाँ की भी सब जगह की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है।
थैंकफुली मेरे, my family is very supportive, तो इसके लिए मुझे घर का प्रेशर नहीं होता। My mom is there, my sister is there, so मेरे को ऐसे घर का कोई प्रेशर नहीं होता। बस मुझे फोकस करना अपने काम पे एंड मेरी लाइफ पे। तो वो मैं जब काम होता है तब काम, मे-, मेरे को मैंने बोला ना, जैसे जिस जहाँ पे काम होता है मैं, मुझे राइट लेफ्ट कुछ नहीं दिखता। I just get involve so much in my work.
Okay Sneha Wagh pictures देखती हैं, फिल्में देखती हैं?
हाँ देखती हूँ, आ रही है, एक्साइटेड <laughs> ऑफ कोर्स।
Gadar 2 आ रही है, कैसा लगा प्रोमो?
हमने जब गदर पहली फिल्म आई थी तब आ, हम छोटे थे सारे, एंड I still remember सारे सीन्स सनी पाजी, and I am really excited to watch the new Gadar.
Okay, चलते चलते आपके जो फैंस आपको देख रहे हैं इस वक्त, उनको आप अपनी तरफ से क्या एक मैसेज देना चाहेंगे?
फैंस को मैं यही कहना चाहूँगी कि इतने साल उन्होंने हमको बहुत प्यार दिया, अ, आज उनके प्यार की वजह से मैं यहाँ तक पहुँची अपनी ज़िंदगी में, एंड अगर वो प्यार नहीं होता तो शायद मैं कहीं नहीं पहुँच पाती। And I just wish and hope and pray कि इस शो को भी वो लोग इतना ही प्यार दे, प्रतिमा को इतना प्यार दे, Neerja को इतना प्यार दे, और हमारा शो देखे 10 जुलाई से 8:30 बजे Colors पे।
एक, एक लास्ट सवाल जस्ट मेरे दिमाग में आ रहा था, आपने, अ, ब-, बच्ची, अ, के साथ, Neerja के साथ भी काम किया है, बड़ी के साथ भी काम किया है, वो एक्सपीरियंस कैसा था? क्योंकि बच्चों के साथ थोड़ा सा हो जाता है क्योंकि वो बहुत, अ, मतलब एक्टिंग उनको इतना नहीं होता है और वो सीख रहे होते हैं चीज़ें, तो उस समय पेशेंस और वो कैसे रखते हैं आप लोग?
आप बहुत ही, आप, आप बहुत ही, अ, अमेजिंग सवाल आपने पूछा है, but you are going to be shocked क्योंकि जो छोटी Neerja है वो उसका इनोसेंस, उसके एक्टिंग स्किल्स और उसके टैलेंट ने हम सबको पागल कर दिया था। So where you say that child actors are a little difficult to work with, it is bang opposite. I had the most fun working with her.
Thank you so much Sneha Wagh ji, thank you so much. दोस्तों ये हैं स्नेहा वाघ, ढेर सारा प्यार दीजिए Neerja को, जो कि 10 जुलाई से आपको Colors पे देखने को मिलेगा।
Thank you so much. Thanks, thanks, thanks.
Thank you so much, thank you so much.